धरो धरो बाबा, मुखটা धरो, मुखটা धरो बाबा, मुखটা बाबा धरल না।
अब आप ये देखिए, ये देखिए क्या हो रहा है, ध्यान से देखना। देखिए इस गाय के साथ क्या होगा, देखिए देखिए इसने अपनी गर्दन को क्या किया। अरे अरे नीचे गिर जाएगी, अरे पकड़ो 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 इसको, उठाओ उठाओ उठाओ, नीचे गिर जाएगी। क्या था ये, ये क्या है, एक बार और देख लीजिए। देखिए ठीक ठाक खड़ी है, देखिए अपनी गर्दन को धीरे धीरे इसने झुकाना चालू किया। ये देखिए, अरे गिरी, ये गिरी गिरी गिरी, पकड़ो पकड़ो पकड़ो। ये क्या हो रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। ये कौन सी बीमारी है, ये कौन सी बीमारी है, क्या आप जानते हैं ये क्या हो रहा है इस गाय के साथ? बिल्कुल स्वस्थ खड़ी है, लेकिन अपनी गर्दन को एकदम से धीरे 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 तिरछी करती करती नीचे गिर रही है। अब इसका आप क्या इलाज करेंगे? अरे फील्ड में आपको कल ही ऐसी बीमारी मिल गई तो आप क्या करेंगे, क्या ट्रीटमेंट लगाएंगे? और ये बीमारी आपके पास इंजेक्शन है ही नहीं इस बीमारी को लगाने का, आपने सुना ही नहीं होगा उस इंजेक्शन के बारे में। एक इतना छोटा सा इंजेक्शन है, केवल दो एम एल ही दवा आती है, उसका आपको न तो नाम याद है ना उसका साल्ट याद है आपको, लेकिन वो मैं आपको वीडियो में आगे जरूर बताऊंगा। और वही इंजेक्शन इस गाय को जब लगेगा तो ये गाय हंड्रेड परसेंट ठीक हो जाएगा। किसी पशु को यदि लगेगा ये समस्या आ रही है, उसको वही इंजेक्शन ठीक करेगा, अन्यथा आप चाहे कितना भी इलाज करते रहिए ठीक बिल्कुल नहीं होगा। इस बीमारी का नाम है epilepsy. Epilepsy epilepsy का मतलब होता है मिर्गी का दौरा आना, जिसको हम बोलते हैं मिर्गी। यह शुद्ध पशुओं में होती, पशु में इसमें बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं होती, पशु खाना पीना करता है, चलने फिरने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, पेशाब गोबर वगैरह पूरी तरीके से स्वस्थ रहता है पशु। लेकिन अचानक से पशु के शरीर में हल्की हल्की कंपकपी होगी और पशु धीरे धीरे कंपन करता करता नीचे गिर जाता है। लेकिन यह गाय क्या कर रही है कि धीरे धीरे कंपन करते हुए अपनी गर्दन को धीरे धीरे झुकाते हुए नीचे गिर जा रही है। अब ये मिर्गी का दौरा आता है। यह दौरा कभी कभी एक महीने में एक बार भी आ सकता है, दौरा एक महीने में दो बार भी आ सकता है, कभी कभी एक हफ्ते में दो बार भी मिल सकता है, कभी कभी दिन में दो बार भी यह समस्या हमें देखने को मिल सकती है, गाय की, की मिर्गी का दौरा आना। इस गाय के साथ भी कुछ ऐसा हुआ है। पशु मालिक से जब मैंने पूछा कि ये कब से हो रहा है, पशु मालिक ने बताया कि इसको लगभग दो महीने से ये समस्या हो रही है। पहले इसको कम होती थी, पहले इसको बंद हो गई थी। पशु मालिक ने बताया कि एक महीने पहले बंद हो गई थी इसको, फिर कभी आठ दिन में आती थी, लेकिन अब जाके इसको क्या हो रहा है, दिन में दो दो बार ऐसे कर रही है, दिन में दो दो बार गिरने की कोशिश कर रही है और दिन में दो दो बार ऐसे अपने गर्दन को झुकाती बस नीचे गिर जाती है। तो यह सारी समस्या है मिर्गी की। जब पशु स्वस्थ रहता है तो पशु के ब्रेन में एकदम से अचानक से पेन होने लगता है और उस पेन को पशु कंट्रोल नहीं कर पाता है, उस पेन को पशु सहन नहीं कर पाता और वो मानता है कि वो यूँ करके उस दर्द को कम करने की कोशिश करता है, वो उस दर्द को मिटाने की कोशिश करता है, लेकिन उसके चक्कर में पशु नीचे तक गिर जाता है और पशु अपना होश खो देता है, पशु बेहोश हो जाता है। इन केसेस में कभी कभी पशु अचानक से नीचे गिर जाता है, थोड़ी देर तक सो जाता है, पशु बेहोश हो जाता है, थोड़ी देर बाद फिर उठ जाता है, पशु खाना पीना करने लगता है। अब इसमें कारण क्या है कि आखिर मिर्गी हुई तो मिर्गी होने का कारण क्या है? एक तो अनुवांशिकता के कारण, कुछ दिमाग में कमी रह जाती है उसके कारण ऐसे सिम्टम्स आते हैं। एक है यदि दिमाग में कोई गांठ अब्सेस बन गई उसके कारण, एक होता है सिर के ऊपर चोट लग गई उसके कारण हमें यह सारे सिम्टम्स देखने को मिलते हैं एनिमल्स में। तो यदि आपको किसी काऊ में, किसी बफेलो में, किसी गोट में यदि ये सारी समस्या देखने को मिल रही है तो आप वहां पर क्या करेंगे? सबसे ज़्यादा लोग यहाँ पर क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा फ्लूइड चढ़ाते हैं, बहुत बड़े बड़े एंटीबायोटिक लगाते हैं। मैं आपको कई बार कह चुका हूँ हर वीडियो में कि हर जगह एंटीबायोटिक काम बिल्कुल नहीं करेगा। आप यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा एंटीबायोटिक लगाएंगे तो कुछ नहीं होगा। इस बीमारी में आप एक ऐसे इंजेक्शन का प्रयोग करेंगे जो 100% इस बीमारी को ठीक कर सकता है, इस मिर्गी को ठीक कर सकता है। तो यदि चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, लाल बटन पे दबा के, लाइक का बटन अभी से दबा देना और अपने दोस्तों के साथ यह ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करना ताकि वह भी ऐसी बीमारी को देखे और अपने पशुओं को ट्रीटमेंट करे, उनको ठीक करे। बात करें इसके इलाज की, ये जो दौरे आने वाली गाय है इसका आप ट्रीटमेंट क्या करेंगे? तो साथियों इसके ट्रीटमेंट में आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इसके ट्रीटमेंट में एक ऐसी दवा का प्रयोग करना है जो 100% इसके ऊपर फिक्स रिजल्ट स्थापित करती हो और एकदम से इसमें रामबाण दवा की तरह काम करती हो। उस दवा का नाम है, उस मेडिसिन का नाम है, इंजेक्शन का नाम है Compose injection. यह Compose injection दो एम एल में आता है, पाँच एम एल में आता है और दस एम एल में भी आता है। जैसा आप ये देख रहे हैं ह्यूमन वाला एम्पुल आता है, दो एम एल के एम्पुल आते हैं जो रेनबैक्सी कंपनी इसको प्रोड्यूस करती है। यह जो रेनबैक्सी का एम्पुल आता है कंपोज के नाम से आपको मिल जाएंगी। इसमें जो साल्ट है वो भी आप ऊपर देख लीजिए, इसमें लिखा हुआ है। इस साल्ट का किसी भी कंपनी का यदि आपको मिलता है तो आप मार्केट से खरीद सकते हैं। यह रेनबैक्सी के दो दो एम एल के एम्पुल आप क्या करें, पशु को दस एम एल लगाना है। दो दो एम एल का लगा रहे पाँच एम एल आपको टी I D लगाना है। टी I D का मतलब होता है दिन में तीन बार। अब ये एम्पुल आप चाहे तो इस गाय को या किसी भैंस को पिला भी सकते हैं और आप आई वी भी लगा सकते हैं, दोनों रूट से दे सकते हैं, कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं मिलती। इन टी I D ampoule को, यानी इन एम्पुल को जो रेनबैक्सी के एम्पुल है, Compose एम्पुल को आपको टी I D लगाना है, यानी दिन में तीन बार पशु को देना है। दो से तीन दिन तक आपको ये एम्पुल देना पड़ेगा, तभी जाके आपको रिलीफ होगा। इसके साल्ट वगैरह भी देख लीजिए, फोटो भी खींच निकाल सकते हैं आप, इसका लिख भी सकते हैं ताकि आप कभी भूले ना। तो साथियों यह सबसे जादू रिजल्ट देता है इस बीमारी में, बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलता है। इनके बिना हम ठीक ही नहीं कर सकते। आप क्या लगाएंगे यहाँ पर?
कैसे ठीक करेंगे आप इसको, मिर्गी को, epilepsy को? तो यहाँ पर ये बहुत जादू रिजल्ट आता है इनका। तो आप ये एम्पुल पाँच एम्पुल सुबह, पाँच एम्पुल दोपहर को और पाँच एम्पुल एनिमल्स को शाम को लगाए, या तो आईवी लगाए या ओरली भी दे सकते हैं। ओरली थोड़े कम काम करते, इसीलिए आप चाहे तो इनको डायरेक्टली आईवी देंगे तो बहुत ही ज़्यादातर काम करेंगे और बहुत एकदम से जादू रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा हमें यहाँ पर क्या करना है, माइफेक्स लगाना है। जो कैल्शियम मैग्नीशियम बोरोग्लूकोनेट की कांच की बोतल आती है, उस बोतल को हमें पशु को 250 ml एक बार और 250 ml एक बार, यानी 250 ml आज और 250 ml कल के हिसाब से पशु को दो बार, यानी केवल 500 ml ही लगानी है। माइफेक्स से चढ़ाना हमें एनिमल्स को 250 ml आज चढ़ा दे, 250 ml आप कल लगा दे, कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती। यह भी आपको चढ़ाना बेहद जरूरी। आप यहाँ पर न जाने क्या क्या देते रहते, लेकिन उनसे रिजल्ट नहीं मिलेगा, उनसे ठीक नहीं होगी। यह लगाइए साहब, माइफेक्स लगाइए, रिजल्ट आएगा धांसू। रेनबैक से कंपोस्ट लगाइए दो दो एम एल के, धांसू रिजल्ट मिलेगी। ये जो गाय गिर रही है ना, ये सारी समस्या खत्म हो जाएगी, मिर्गी वाली सारी समस्या खत्म हो जाएगी आपकी। इसके अलावा आपको और यहाँ पर क्या लगाने की जरूरत है, आपको यहाँ पर लगाना है इंजेक्शन कोर्टिसोन। यदि आपके कोई प्रेग्नेंट गाय को मिर्गी आ रही है, प्रेग्नेंट गाय को दौरे पड़ रहे हैं, तो आप वहाँ पर आइसोफ्लूट एक आज और एक कल के हिसाब से दो बार आइसोफ्लूट लगा सकते हैं। यदि कोई पशु दूध वगैरह कुछ नहीं दे रहा है या सूखा पशु है तो आप उसको डेक्सोना पाँच एम एल आज और पाँच एम एल कल के हिसाब से दो बार आप उसको डेक्सोना लगा सकते हैं। इंजेक्शन हाईवेट लगाना आपको, जो मल्टीविटामिन का इंजेक्शन है, पंद्रह एम एल आज, पंद्रह पंद्रह एम एल लगातार तीन दिन तक लगाना। यहाँ पर एंटीबायोटिक का कोई रोल नहीं। एक बार एनिमल्स की डिवर्मिंग करवानी और मैंने जो बताया ट्रीटमेंट करवा देना। चाहे तो आप यहाँ पर ट्राइवेट लगा देंगे तो और बहुत अच्छा होगा। आप यहाँ पर ट्राइवेट पंद्रह पंद्रह एम एल के हिसाब से तीन दिन तक लगाना है। यह मैंने एम्पोल बताया, यह भी आप तीन दिन तक लगाएं। जो कंपोज मैंने बताया यह आपको तीन दिन तक लगाना है। मल्टीविटामिन तीन दिन तक देना है, ट्राइवेट तीन दिन तक देना है, एंटीबायोटिक नहीं लगाना। माइफेक्स आपको केवल टू डेज के लिए एनिमल्स को लगाना, बाकी आपको कुछ नहीं करना। ये सारी बीमारी आपकी एकदम से ठीक हो जाएगी, कहीं किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।